अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ dhaba style masala paneer, जो बहुत ही टेस्टी बनता है और बहुत ही मज़े का लगता है। आप ज़रूर ट्राई करिएगा। मेरी सारी रेसिपियाँ बहुत ही इजी होती हैं और बहुत टेस्टी होती हैं। एक बार ट्राई करके मुझे ज़रूर बताइएगा। आइए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। ग्राम हमने paneer लिया है और इसको क्यूब्स में काट लिया है और एक टेबलस्पून दही, अदरक लहसुन का पेस्ट, वन फोर टीस्पून हल्दी, गरम मसाला, एक टीस्पून नमक है, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर और ज़ीरा पाउडर। चलिए अब ये पहले हम सारे मसाले एक बाउल में मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए, अब हम इसमें ये सारे paneer डाल देंगे। paneer को हमने क्यूब्स में काट लिया है, इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सही सही मिक्स होता है, मैं आपको सही बताऊं तो। इसको हम मसाला लगा के अच्छे से रख देंगे और इतने हम इसका जो ग्रेवी है वो रेडी कर लेंगे। देखिए, पहले मसाला रोस्ट कर लेते हैं हम। दो टीस्पून साबुत धनिया है, एक टीस्पून ज़ीरा है, हाफ टी स्पून सौंफ, काली मिर्चें और एक सिनेमन स्टिक का टुकड़ा है छोटा सा, और दो इलायची हैं हरी और चार लौंगे हैं। इसको डाल देते हैं हम। इसको पहले हम हल्का सा रोस्ट कर लेते हैं। बस हमें इतना रोस्ट करना है, इसमें अच्छी सी खुशबू आ जाए, ज़्यादा रोस्ट नहीं करना है हमें। और लो टू मीडियम पे करना है। अगर आप आप ज़्यादा पे करोगे तो ये जल जाते हैं मसाले, तो बिल्कुल लो टू मीडियम पे हमें इसको मसाले को भूनना है सिर्फ दो या तीन मिनट तक। इसका हमें बिल्कुल फाइन पाउडर बनाना है। इसको हम मिक्सी के जार में डाल के इसको पीस लेंगे और इसका मसाला बना लेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से रोस्ट हो गया है। अब अब मैं इसको निकाल लूँगी। अब ये ठंडा करने के बाद इसको हम मिक्सी के जार में फाइन इसका पाउडर बना लेंगे। मैंने पैन रख दिया है चूल्हे पे और अब मैं इसमें डाल दूँगी बटर। ये वाइट बटर है, आप चाहें तो नॉर्मल बटर भी ले सकते हैं। बस हमें इसको हल्का सा मेल्ट करना है। अब मैं इसके अंदर paneer ऐड कर दूँगी। जो मैंने आपको दिखाए थे paneer के क्यूब्स, ये डाल देंगे हम इसमें। अच्छे से भून लेंगे ताकि सारे मसाले इसके अंदर मिक्स हो जाएं और सारे हमारा paneer एकदम फ्लेवरफुल बन जाए, एकदम इनका टेस्ट इनहेंस हो जाए। हम इसको रख देते हैं अभी लो टू मीडियम पे। और अब हम जो हमने मसाले ड्राई रोस्ट करे थे इसको हम मिक्सी के जार में पीस लेते हैं। ये देखिए, हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं और इसका बिल्कुल फाइन पाउडर बना के दिखाती हूँ मैं। पीस किया है बिल्कुल इसी तरीके से हमें फाइन पाउडर बनाना है। ये सारा मसाला इसी में ही डाल देंगे। paneer हमारा रेडी हो गया है, हमें इतना ही चाहिए था। और इस पर डॉट डॉट भी आ गए हैं paneer पे, ये देखिए। अब इसको हम रख देंगे साइड में। अब हम इसकी ग्रेवी रेडी करेंगे। मैं इसमें घी का डाल दूंगी और एक ही टेबल स्पून में इसमें बटर डाल दूंगी, वाइट वाला बटर। चलिए इसमें एक टीस्पून डालूंगी मैं ज़ीरे का, और दो मैंने लौंगे, दो इलायची और एक सिनेमन स्टिक का टुकड़ा ले रखा, ये भी डाल दूंगी मैं। एक तेज़पत्ता डाल दूंगी मैं। इसको मिक्स कर लेंगे हम। एक मैंने बड़ी साइज़ की प्याज फाइन चॉप कर ली है, इसको भी मैं इसमें ही डाल दूंगी और इसको हम अच्छे से ब्राउन तक होने तक इसको भूनेंगे प्याज को। ये देखिए इतने हमारी अभी प्याज थोड़ी गोल्डन ब्राउन हो जाए, इतने हम इसके मसाले निकाल लेते हैं। ग्रेवी के मसाले देख लेते हैं। हाफ टी स्पून नमक, अदरक लहसुन का पेस्ट, ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, टीस्पून हल्दी। एक हमने मीडियम साइज़ का टमाटर लिया था, इसको हमने बारीक बारीक चॉप कर लिया है और तीन टेबल स्पून भर के हमने दही लिए हैं। लाइट गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब मैं इसमें सारे मसाले ऐड कर दूंगी। इसको हम अच्छे से भूनेंगे जब तक टमाटर हमारे सॉफ्ट नहीं हो जाते। ये देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है, जो टमाटर डाले थे वो सॉफ्ट हो गए हैं। अब मैं इसके अंदर डालूंगी जो मैंने आपको मसाला दिखाया था रोस्ट करके जो पीसा था, अब वो मैं इसमें डाल दूंगी और इसको मैं चमचे चला लूँगी। और अब मैं इसमें डाल दूंगी, ये देखिए ये दही जो मैंने आपको दिखाया था वो ऐड कर दूंगी इसके अंदर में। ये मैं अच्छे से भुनाई कर लूँगी और फ़ौरन से चमचा चलाते रहना, नहीं तो आपका दही फट जाएगा। इसमें चमचा फ़ौरन से आपको चलाते ही रहना है। फुल फ्लेम पे इसकी हम अच्छे से भुनाई करेंगे दो मिनट तक, जब तक इसका ऑयल सेपरेट नहीं हो जाता। मसाले को हमें अच्छे से भूनना है जब तक ऑयल ऊपर नहीं आ जाता। ये देखिए मसाला अच्छे से भुन चुका है। अब मैंने लो टू मीडियम कर दिया है। इस स्टेज पे आप अब इसमें पे मैं डाल रही हूँ मिल्क, एक कप एक कप मैं मिल्क डाल रही हूँ। अगर आपके आप मिल्क नहीं डालें तो पानी भी डाल सकते हैं, आप पानी डाल लीजिएगा। मैं इसमें मिल्क डाल रही हूँ। ये देखिए मैंने मिल्क डाल के इसको तीन मिनट तक अच्छे से पका लिया है। अब मैं इसके अंदर paneer ऐड कर दूंगी, जो मैंने आपको paneer दिखाया था लो टू मीडियम पे। देखिए जो मैंने आपको paneer दिखाया था, अब मैं सारा paneer इसमें ऐड कर दूंगी।
हाफ टी स्पून कसूरी मेथी का डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको हम ढक के रख देंगे दो मिनट के लिए लो टू मीडियम पे। ये देखिए अब मैं चूल्हे को कर दूंगी ऑफ और हमारा मसाला paneer रेडी है। ऊपर से मैं डाल दूंगी इसमें थोड़ा सा हरा धनिया और मैं आपको अब डिश आउट करके दिखाती हूँ।
ये देखिए हमारा मसाला paneer बन गया है। माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा, बहुत ही टेस्टी बना है। आप ज़रूर ट्राई करना। मेरी सारी रेसिपियाँ बहुत ही इजी होती हैं और बहुत ही टेस्टी होती हैं। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट ज़रूर किया करें और दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।